Hello friends, welcome back to my YouTube channel Renuka Creation. आप देख रही हैं कुशन्स के कवर। हाँ फ्रेंड्स, ये मैंने 16 बाय 16 के कवर बनाए हैं स्क्वायर कुशन के, और ये 100% Washable है, इसे आप हैंड वॉश कर सकते हैं। और देखिए काफी खूबसूरत लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please subscribe my channel and like my video. तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाने का तरीका देखते हैं। स्क्वायर cushion cover बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत है वो मैं आपको बता रही हूँ। हमें यहाँ पे लॉन्ग क्रश क्लॉथ लेना है, ये आपको पर्दे की दुकान से परचेज करनी होंगी। सीजर, Inch tape, कुछ पिंस लिए हैं हमने, सुई, Thread, बिट्स हैं, स्मॉल बिट्स white colour के, और कुछ बटन्स हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट स्टेप, हमें अब क्लॉथ की कटिंग करनी है। तो क्लॉथ की कटिंग करने के लिए हमने यहाँ पे blue कलर की जो क्लॉथ है वो हमने बेस में डाला है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसकी जो मेजरमेंट है वो 17 इंच है और इसकी जो लंबाई है वो 35 इंच है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पे जो है कुशन जो मैं बना रही हूँ वो 16 इंच लेंथ में और 16 इंच ब्रीथ की रेडी कर रही हूँ। blue कलर की क्लॉथ की कटिंग कंप्लीट हो गई है। हम यहाँ 16 बाय 16 के कुशन के कवर बना रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कपड़े हमारे लेंथ में ज्यादा थे इसलिए मैंने यहाँ पे ओनली वन पीस कट किए हैं। ये 17 इंच हमने लिया है और इस साइड से 35 इंच। यहाँ हमें हाफ हाफ इंच इस साइड फोल्ड कर देना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमें गोल्डन कलर में स्ट्रिप बनाने के लिए मैं इसमें मार्क करूंगी। स्ट्रिप बनाने के लिए हमें सबसे पहले इस तरह लाइन खींचनी है। ये लाइन जो मैंने मार्क बनाया है ये डेढ़ डेढ़ इंच पे है, 1.5 इंच पे हमने ये मार्क बनाए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और इसे अब मैं कट करूंगी। तो कट करने के बाद मैं आपको स्ट्रिप बनाने बताती हूँ। अब देखिए हमें स्ट्रिप जो है इस तरह से कट करके हमें अलग कर लेनी है, ठीक है। तो अब मैं स्टिचिंग करके आपको दिखाऊंगी। स्ट्रिप की स्टिचिंग जो हमें करनी है उसे आप देखिए, और इसकी जो हमें मेजरमेंट लेनी है वो 2 mm है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ देखिए ये 2 mm हमें रख के ये पूरी स्ट्रिप की स्टिचिंग कर लेनी है कंप्लीट, ठीक है फ्रेंड्स। और इसे हमें फोर फोर पीसेस में कट करने हैं। तो ये हम 4 इंच पे हम इसकी पीसेस कट करेंगे, 4 इंच, ठीक है फ्रेंड्स। तो कट करके कट करने के बाद ये पीसेस कुछ इस तरह से दिखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद हमें क्या करना है, इसे दो पीस को लेनी है और आपस में यहाँ स्क्वायर शेप में हमें अटैच करना है। तो अटैच करने के बाद ये कुछ इस तरह से ये दिखेगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अटैच करके रखा है, आपको ठीक इसी तरह से यहाँ पे अटैच करना है। देखिए आप बैक साइड इसकी ठीक है? तो एक cushion cover में मैं यहाँ पे फोर पीसेस लगा रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स? तो इस तरह के हमें पीसेस रेडी कर लेने हैं। अब स्ट्रिप की डिज़ाइन रेडी हो चुकी है। अब हमें बेस वाले पीस में स्ट्रिप को लगाना है। तो लगाने के सबसे पहले हमें क्या करना है, मैंने यहाँ साइड इसके फोल्ड कर दिए हैं। ठीक है फ्रेंड्स? तो अब हमें क्या करना है, ये बैक साइड से मैं कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ और यहाँ से इसकी दूरी जो है वो 6.5 इंच है। ठीक है फ्रेंड्स 6.5 इंच इस तरह से आप मेजर करके यहाँ पे एक निशान लगा लें। ठीक है फ्रेंड्स, और ठीक इस तरह से हमें इसे फोल्ड कर देना है इसके ऊपर। अब चूँकि मैं कुशन यहाँ पे 16 बाय 16 इंच के बना रही हूँ तो इसे जो है ये मेजर 16 इंच के हम इसे करके 16 इंच, ठीक है फ्रेंड्स 16 इंच रखना है और यहाँ पे ऐसे ही एक मार्क लगा लेनी है मुझे। अब मार्क लगाने के बाद इसे सीधे की ओर हमें इस तरह से कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, ये अब ये हमारा फ्रंट साइड हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, इस साइड और इस साइड ये बैक साइड में चले जाएँगे, ठीक है। तो इसके ऊपर हमें ऐसे डिज़ाइन बनानी है, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरह से करके हमें इस दोनों पीस को आपस में ज्वाइंट करना है, इस दोनों को। और एक चीज का आप खास ध्यान रखें, कपड़े को हमें इस तरह से मोड़ कर इसके हाफ, ये हाफ जहाँ होगी वहीं पे हमें इसकी जो है ये हमें वहाँ पे लगाना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अच्छे से मार्क कर दिया है, आपको क्लियर दिख रहा होगा ये ये पोर्शन और ये पोर्शन बैक साइड में चले जाएँगे और ये हमारे फ्रंट साइड के होंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से पिनअप कर लिया है और इसे आपस में मैं यहाँ पे टाकी हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, ताकि ये इधर उधर ना हो। तो आप पिन लगा के ही ये स्टिच करें। तो मैं अब आपको इसे स्टिच करके दिखाऊँगी। देखिए मैंने ऐसे ही पिन किया है, ठीक। आप स्टिच करने से पहले पिन जरूर कर लें। नेक्स्ट इसके बाद हमें क्या करना है, 1.5 इंच लेंथ और 1.5 इंच ब्रीथ के ऐसे व्हाइट कलर के पीसेस लेने हैं सेम क्लॉथ के, ठीक है फ्रेंड्स। इसे लेकर हमें इसके ऊपर क्लॉथ से ऐसे पूरा स्टिच करना है और हमें इस तरह से बटन्स बनाने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसे हमें स्टिच करते जाना है, ठीक है। और ये कुछ इस तरह से बनके रेडी हो जाएँगे फ्रेंड्स बटन्स। तो हमें इस तरह से फोर बटन्स बनाने हैं। तो अब मैं आपको ये स्टिच करके, स्ट्रिप इसकी स्टिच करके दिखाती हूँ और ये फोर बटन्स बनाकर।
देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें स्टिच करना है, इस साइड भी और इस साइड भी। दो स्टिच हमें लगानी है और स्टिच लगाते समय हमें ये पिन निकाल लेना है। अब देखिए यहाँ पे हमने स्ट्रिप की स्टिच कर ली है, ये बिल्कुल सेंटर में है फ्रेंड्स। सेंटर में करने के लिए हमें इससे इसकी दूरी जो है इक्वल रखनी है फ्रेंड्स। तो यहाँ से इसकी दूरी जो है 2.5 इंच है और इस साइड भी इसकी दूरी 2.5 इंच है। तो सेम यहाँ भी हमें और यहाँ भी डिस्टेंस का ध्यान रखना है। ढाई ढाई इंच हमें इसे आगे की ओर लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट इसके बाद क्या करना है हमें, फोर बटन जो हमने स्टिच करके रेडी रखे थे इसे हमें यहाँ पे लगाना है। दो उंगली छोड़ के हमें हर साइड एक एक बटन टाकनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस साइड देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से बटन लगाने हैं और इसे मिनिमम आप टेन टाइम्स इसे पूरा इसे घुमाकर लगाएँ। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से हमें पूरा इस तरह से यहाँ से ऐसे घुमा के हमें पूरा स्टिच करना है। अब देखिए यहाँ पे मैंने फोर बटन्स लगा दिए हैं, तो आप इसको बैक साइड से भी देखिए तो इसकी स्टिचिंग का आपको आइडिया आएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो इस तरह से हमें स्टिच करना है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, इसके सेंटर में एक फूल बनाना है। फ्लावर बनाने के लिए हमने यहाँ पे क्रीम और ऑरेंज कलर के क्लॉथ लिए हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल क्लॉथ हो आप उसकी यहाँ पे कुछ भी फ्लावर का एक डिजाइन बना के डाल सकती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ हमने इसकी जो लंबाई है वो 7.5 इंच है। 7.5 इंच हमने इसकी लेंथ ली है फ्रेंड्स, और इसकी जो ब्रीथ है वो 1.8 इंच है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इससे ये मुझे क्लॉथ कम लेना है। ठीक है, तो अब हमें इसे स्टिच करना है। इसे इस तरह से हमें फोल्ड करना है। ठीक है फ्रेंड्स, एक स्टिच सबसे पहले मुझे यहाँ लगाना है, फिर दूसरे में हमें इसे ज्वाइंट करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये कुछ इस तरह से ज्वाइंट करना है हमें। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब मैं आपको इसे ज्वाइंट करके फ्लावर बनाकर दिखाती हूँ। अब देखिए ये स्टिच करके हमने इसे रेडी कर लिया है। मैं यहाँ पे दो स्टिच लगाई हूँ, एक पहले कपड़े को ज्वाइंट की हूँ, फिर यहाँ सेकेंड। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसे अब छोटे छोटे स्टेप लेकर हमें इस तरह से स्टिच करना है यहाँ से यहाँ तक। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब ये स्टिच कंप्लीट हो गई है। इसे दोनों साइड से हमें इस तरह से टाइट कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसे इस तरह से यहाँ पे हमें दो नॉट लगाना है दोनों Thread में, इस तरह से। ठीक है फ्रेंड्स, फिर एक्स्ट्रा हमें इन दोनों को आपस में स्टिच कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये एक फ्लावर बन जाएँगे यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने कुछ Beads लगाए हैं जो बनकर आप कुछ इस तरह से होंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो इस तरह से हमें फ्लावर बनाना है। अब बीच में मैंने फ्लावर लगा दिए हैं फ्रेंड्स, और अब आप इसके बैक साइड देखिए, मैंने इस तरह से इसे टाँका है। ठीक, आपको इसी तरह से यहाँ पे इसे फ्लावर को लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मुझे क्या करना है, ये जो हमने दो लाइन बनाए थे इस पे हमें इसे इस तरह से फोल्ड कर देना है और इसे इस तरह से, ध्यान रहे कि ये इस लाइन से ही फोल्ड हो फ्रेंड्स। और अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे एक स्टिच यहाँ लगानी है और एक स्टिच यहाँ, तो हमारा कुशन कंप्लीट हो जाएगा बनकर। तो मैं अब आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। अब देखिए मैंने कुशन की सिलाई कर दी है, इस साइड भी कर दी है और इस साइड भी। आप स्टिच करने से पहले पिनअप जरूर कर लें ताकि ये खिसके नहीं एक दूसरे से। तो अब मैं आपको इस कुशन में इसे कवर लगाकर दिखाती हूँ। अब देखिए मैंने कुशन में कवर लगा दिया है फ्रेंड्स, ये बैक साइड हो गए। आप जब चाहें तो इसे प्लेन भी लगा सकती हैं और ये फ्रंट साइड। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ मैंने दो पीस रेडी किए हैं फ्रेंड्स, तो आप भी इसे बनाएं। बहुत ही सिंपल डिजाइन है, इसे ट्राई जरूर करें फ्रेंड्स। और आप मेरे चैनल पे न्यू है तो please subscribe my channel and like my video. तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।